Welcome to my channel S K knowledge class. दोस्तों आज का सवाल है, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ समरूप है तथा इनके क्षेत्रफल क्रमशः चौंसठ सेमी स्क्वायर तथा एक सौ इक्कीस सेमी स्क्वायर है। यदि EF बराबर पंद्रह दशमलव चार सेमी है तो BC की लंबाई ज्ञात करें। दोस्तों अगर इस वीडियो को पूरा ध्यान से देख लेते हैं तो आज के बाद इस टाइप का सवाल आप आसानी से हल कर लीजिएगा। तो इसीलिए रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। देखिए do samrup tribhuj है, ठीक, त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी हम बना लिए। उसके बाद त्रिभुज D E F, D E F बना लिए हैं। अब देखिए इनके क्षेत्रफल क्रमशः क्रमशः में क्रमशः में दिया रहे तो यानी कि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल है ये, क्योंकि क्रमशः में जो पहले रहता है वही उसी का क्षेत्रफल होता है, ठीक। चौंसठ सेमी स्क्वायर है तो चौंसठ सी एम स्क्वायर इसका क्षेत्रफल दिया है, ठीक। उसके बाद तथा एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस इसका हो जाएगा डी ई एफ का, इसका कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस सी एम स्क्वायर क्षेत्रफल दिया है। इसमें एक का भुजा भी दिया है ई एफ, ई एफ कितना है दोस्तों पंद्रह पॉइंट चार सी एम, ठीक, एक का भुजा भी दिया है। एक का भुजा निकालना है BC, BC की लंबाई ज्ञात करना है। अब देखिए दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफलों के अनुपात बराबर होता है उनके भुजाओं के वर्गों का अनुपात, ठीक। यानी कि बात को समझिए, अगर हम लोग लिखेंगे त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल बराबर तो इनके भुजा के वर्गों का अनुपात, यानी कि भुजा क्या है ए बी, ए बी का स्क्वायर तो बटे इसका लेंगे तभी डी ई, क्योंकि संगत भुजा होना चाहिए, डी ई, डी ई का स्क्वायर बराबर अगर बी सी लेंगे बी सी का स्क्वायर तो इसका संगत भुजा होगा ई एफ, ई एफ का स्क्वायर बराबर अगर ए सी लेंगे ए सी स्क्वायर बराबर ए सी स्क्वायर बटे तो ये हो जाएगा D F square, D F square, ठीक। अब दोस्तों यहाँ सवाल में समझेंगे कि हमें कह रहा है क्या निकालना, ई एफ और बी सी में संबंध है तो ई एफ और बी सी भी, ई दोनों को लेंगे हम लोग, लिखेंगे एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी, यानी कि हिंदी में हुआ ए बी सी का त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बटे एरिया ऑफ त्रिभुज D E F, ठीक। तो इसमें बी सी और ई ई एफ में संबंध है तो B C square B C square बटे ई एफ स्क्वायर लेंगे, ठीक। अगर ई दोनों भुजा दिया रहे तो इसको लेंगे सूत्र में, ठीक, समझ गए। चलिए अब आगे समझिए। तो एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी, इसका क्षेत्रफल हमको दिया है कितना, चौसठ बटे एरिया ऑफ त्रिभुज डी ई एफ, इसका कितना दिया है डी ई एफ का एक सौ इक्कीस बराबर B C square, B C square, B C तो निकालना है हमको, बी सी स्क्वायर ही लिखेंगे, बटे ई एफ का स्क्वायर, ई एफ कितना दिया पंद्रह पॉइंट चार, पंद्रह पॉइंट चार इसका स्क्वायर, ठीक। अब देखिए चौसठ बटे एक सौ इक्कीस बराबर, ये दोनों पे स्क्वायर है तो हम डायरेक्ट होल स्क्वायर लिख देंगे, बी सी बटे पंद्रह पॉइंट चार का होल स्क्वायर, ठीक। ध्यान से आपको समझना है। अब देखिए चौसठ बटे एक सौ इक्कीस बराबर, यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो दोस्तों इस पे रूट हो जाएगा, रूट बचा क्या बी सी बटे पंद्रह पॉइंट चार, यहाँ से स्क्वायर हटा दिए तो इस पे रूट हो गया, ठीक। अब समझिए चौसठ का वर्गमूल आठ निकलेगा बटे एक सौ इक्कीस का ग्यारह निकलेगा, बराबर क्या हुआ बी सी बटे पंद्रह पॉइंट चार, ठीक। अब इसको थोड़ा हम यहाँ हल करते हैं, ठीक। अब देखिए ये इससे गुना होगा, ये इससे गुना होगा, तो ये हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह बी सी बराबर ये हो जाएगा पंद्रह पॉइंट चार गुना आठ, ठीक। अब दोस्तों जब हम बी सी बराबर निकालेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह पॉइंट चार गुना आठ, भागा में आ जाएगा ग्यारह क्योंकि गुना में है। अब इसको कटाइए, ग्यारह से कटाएंगे तो एक पॉइंट चार बेर में कट जाएगा, ठीक। यानी कि बी सी बराबर हो गया एक पॉइंट चार गुना आठ, एक पॉइंट चार गुना आठ, ये कितना निकल जाएगा दोस्तों, जब दोनों गुना करेंगे तो ग्यारह पॉइंट दो सी एम निकलेगा। तो ये बी सी की क्या मालूम हो गया हमको, यही ना कह रहा था निकालने, बी सी की लंबाई ज्ञात करें। तो देखिए कितना आसान तरीका से बन गया। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए।